Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर आज का टॉपिक है third party daily update. तो चलिए देखते हैं कि third party daily update में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है आपके पार्टनर और third party के बीच में। ठीक है डियर, क्या आपको याद कर रहे हैं? तो ये एक जनरल कलेक्टिव timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। जरूरी नहीं कि सभी से रेजोनेट करे और कर भी सकता है डियर, वैसे तो ज़्यादातर लोगों को रेजोनेट कर ही जाता है। तो चलिए, ये कार्ड बड़ी तेजी से आया है, देखते हैं ये कार्ड क्या है। यहाँ पर एट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड आया है, चलिए ले लेते हैं। शफलिंग नहीं हुई थी फिर भी आ गया वो, तो मैंने ले लिया है। देखते हैं third party और आपके पार्टनर के बीच का रिलेशन क्या चल रहा है। अगर आपको लगता है कि आपके लाइफ में third party situation है और डियर आपके पार्टनर third party के साथ में है, तो देखते हैं कि third party के साथ में आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है। जो कार्ड्स निकले हैं आपने देख लिए। चलिए, काफी कार्ड्स आ चुके हैं डियर। और बॉटम के एनर्जी से देखा जाए तो यहाँ पर है page of cups, queen of pentacles और यहाँ से है किंग ऑफ वॉन्ड। ठीक है, तो ये है हमारे पास बॉटम की एनर्जी। बात करी जाए कि यहाँ पर सबसे पहला कार्ड ये निकला है, third party relation में है आपके पार्टनर। तो डियर वहां पर क्या चल रहा है आपके पार्टनर और third party के बीच में? यहाँ मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यहाँ पर आपके साथ में अन्याय हो रहा है। अगर आपके पार्टनर इस third party के साथ में हैं और आपकी हैप्पी फैमिली को छोड़कर जा चुके हैं, आपके लाइफ से दूर जा चुके हैं डियर, और कल मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको इनकी बहुत याद आई है, किसी ना किसी को तो बहुत ज़्यादा याद आई है, इस कदर याद आई है कि आप रोए हो बहुत ज़्यादा तकलीफ में, मतलब आपकी एनर्जी मुझे फील हो रही है कहीं ना कहीं आप इस कदर रोए हो कि आप अपने पार्टनर के साथ की कुछ बातों को लेकर या कुछ ऐसी चीज़ों को लेकर बहुत डिस्टर्ब हो गए थे। ऐसा कुछ हुआ है क्या? और ज़्यादातर लोगों के लिए नाइट का लग रहा है कि नाइट में आपने कल मिस किया अपने पार्टनर को, या ऐसी कोई एनर्जी है, या फिर कोई ऐसी बात उनकी याद आ रही थी कि वो कौन सा पल था जब उन्होंने आपको प्रपोज किया था, या कुछ कुछ तो ऐसी बातें शायद आपके जहन में आई थी जो आप भुलाए नहीं भूल रहे हो। और डियर सुबह से आपकी एनर्जी ऐसी लग रही है, सैड सैड फील कर रहे हो, किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे हो, समझने की कोशिश कर रहे हो, ये आपकी एनर्जी मुझे यहाँ पर फील हो रही है। किसी बात को लेकर काफी लोग जस्टिस की उम्मीद कर रहे हो, ऐसा सोच रहे हो काश ऊपर वाला मेरी कुछ सुन ले, काश ऊपर वाला मेरी कुछ प्रार्थना को सुन ले या मेरी लाइफ में कुछ अच्छा कर दे, ऐसा कुछ आपकी थिंकिंग निकल रही है। तो वो वाली सिचुएशन दिख रही है यहाँ पर आपके लिए। मुझे जो फील हो रहा है वो मैं बता दूंगी।
इंतजार भी कर रहे हो आप किसी का आने का, हो सकता है आपको किसी के आने की आस है, हो सकता है कोई आपकी ज़िंदगी से गया है, तो यहाँ पर किसी के आने की आस लगा के बैठे हुए हो। आपके लाइफ में स्ट्रगल चल रहा है। अभी की सिचुएशन में बात करी जाए तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल चल रहा है, बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ जो है ऐसी इससे गुजर रही है जहाँ पर आपको बिल्कुल भी कहते हैं ना कि शांति चाहिए, वो मिल ही नहीं रही है। आपकी लाइफ में शांति नहीं मिल रही है डियर, और आप बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहे हो, बहुत ज़्यादा। पता नहीं क्यों आपकी एनर्जी मुझे फील हो रही है आप में से कुछ लोगों की कि आप बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहे हो, हो रहे हो क्या बताइएगा, या फिर आपने ऐसा लग रहा था बहुत भारी भारी सर, आपको बहुत ज़्यादा भारी भारीपन लग रहा था, आपको आंखें भी एकदम ऐसी हो रही थी कि आपको आ, काफ़ी लोगों ने बोला भी होगा क्या सोए नहीं या ऐसा कुछ, मुझे आपके लिए फीलिंग्स आ रही है। पर कहूँ मैं कुल मिला के तो आप किसी की यादों में खोए थे, बहुत ज़्यादा तकलीफ आपको हुई है, बहुत ज़्यादा आप सोच रहे थे कुछ बीती बातों को, बहुत सोच समझ के ऐसी वाली एनर्जी दिख रही है, बहुत सोचा गया है। और दूसरी जगह मुझे ऐसा दिख रहा है कि कुछ लोग तो ऐसा सोच रहे थे कि मेरी एक हैप्पी लाइफ थी, एक हैप्पी फैमिली थी और उसमें मैं किस तरह से एंजॉय करती थी, किस तरह का मेरी लाइफ में बैलेंस था, किस तरह की सब चीज़ें थी, वो चीज़ों की तरफ आपका फोकस रहा है कुछ लोगों का। तो वो सारी चीज़ें मतलब याद तो दोनों को ही रही है, ऐसा मत सोचिए कि याद नहीं रही है, याद तो दोनों तरफ ही दिख रही है, चाहे आपकी बात करी जाए या दूसरी एनर्जी की, दोनों तरफ मिसिंग एनर्जी रही है। पार्टनर को लेकर बहुत कुछ याद किया गया है, बहुत कुछ सोचा गया है, हो सकता है कि कुछ यादें उनसे ऐसी जुड़ी है। यहाँ पर बात करी जाए third party के साथ में आपके पार्टनर की, तो डियर यहाँ पर third party के साथ में आपके पार्टनर जो हैं, ऐसा लग रहा है उस रिश्ते पे काम कर रहे हैं, उस रिश्ते को बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आपके साथ में जिन लोगों के पार्टनर आपके साथ में हैं, अटैच हैं, रह रहे हैं, तो डियर ऐसा दिख रहा है कि वो लोग साथ में तो है आपके, पर सुबह से शायद वो पार्टनर मिसिंग बिहेव कर रहे हैं, इस तरह का बिहेव कर रहे हैं जैसे आपका होना नहीं होना उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, इस तरह का बिहेव कर रहे हैं। कुछ लोगों के पार्टनर तो डियर इस तरह का बिहेव कर रहे हैं मानो कि जैसे आप हर बात पे आप लड़ना चाह रहे हो। हालांकि दिख ये रहा है कि आपके पार्टनर का बिहेवियर ऐसा हो रहा है कि वो आपसे बात बात पे लड़ना चाह रहे हैं, बात बात पे झगड़े वाली एनर्जी दिख रही है, पर फिर भी आपको ऐसा फील हो रहा होगा कि यहाँ पर बात कुछ है ना बार बार टावर मोमेंट जैसी हो रही है। ऐसा लग रहा है आपको कि कोई लड़ाई लड़वाना चाहता है, किसी तरह का कोई आ, ऐसी चीज आपको फील हो रही है जैसे नेगेटिविटी आ गई आपके घर में, ऐसा कुछ फील हो रहा है कुछ लोगों को, तो प्लीज मुझे बताइएगा, मैं आपको एक रेमेडी बताऊंगी कि आपको क्या करना है, ठीक है। तो मैं इंस्टा पे वो रेमेडी डाल दूंगी, क्योंकि मुझे यहाँ पर लग रहा है कुछ लोगों के रिश्ते में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट कि ये चीज़ हो रही है कि आपका पार्टनर आपके साथ में, जो लोगों के पार्टनर साथ में हैं अटैच, उनकी बात कर रही हूँ, आपका पार्टनर बहुत मिसबिहेव कर रहे हैं, बात बात पे गलती ना होते हुए भी आपका ही गलती निकाल दे रहे हैं, हो सकता है, और आप अच्छे से बात करने की कोशिश कर रहे हैं, वो नेगेटिव बातें कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो ये पूर्णिमा गई है। इस बीच कुछ नेगेटिव एनर्जीज, कुछ इविल आई आपके ऊपर बुरी नजर लगी है और डियर उस नजर को कहीं ना कहीं आपको हटाना होगा। ऐसी बुरी नजरें शायद आप दोनों के बीच में अभी सिचुएशन थोड़ा सुधर गया था कुछ लोगों के लिए, ऐसा लग रहा था हस्बैंड बड़ी अच्छी तरीके से आपके पास आए थे, बातें बातें की थी और बढ़िया चल रहा था आप दोनों का third party situation होने के बावजूद। लेकिन यहाँ पर कुछ चीजें नेगेटिव हो रही है, कुछ चीजें ऐसी हो रही है, आपको भी ऐसा लग रहा है, सॉरी, कि यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ है। आपको भी ऐसा लग रहा है, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ तो गड़बड़ है, कोई तो हमारा रिश्ता खराब कर रहा है, कोई तो हम दोनों के बीच में टावर मोमेंट लाना चाहता है, कोई तो है। तो आपकी एनर्जी मुझे बहुत इस तरह की लग रही है, पता नहीं क्यों आपकी ही रिलेटेड एनर्जी मुझे यहाँ पर फील हो रही है और बार बार ये चीज़ मुझे सामने आ रही है कि कोई तो इविल आई, कोई तो बुरी नज़र जो है आपके रिश्ते पर कहीं ना कहीं फोकस कर रही है। हो सकता है कि ये आपका जो जो भी आपके यहाँ कोई सेलिब्रेशन हो रहा है, कुछ हो रहा है जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं, उसमें आप बहुत बिजी हैं, आप बहुत बिजी हैं, आप लगे हुए हो अपने घर का अ, कुछ काम करने में। हो सकता है कुछ साज सजावट कर रहे हो, किसी तरह का कोई प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं या फिर कोई पूजा अर्चना में आप लगे हैं, पर डियर यहाँ पर आपका ध्यान नहीं लग पा रहा है उस तरफ। कर रहे हो, कोशिश अच्छी कर रहे हो, पर कोई तो नज़र आपको ऐसा लग रहा है कोई तो देख रहा है, कोई तो आपको बार बार देख रहा है, कोई तो आप पर नज़र रख रहा है। तो वो वाली सिचुएशन यहाँ पर दिख रही है। नेगेटिविटी आपके रिश्ते में आ रही है डियर, आपको पॉजिटिव रहना है। मेरी बात सुन के नेगेटिव नहीं होना है। मैं आपको रेमेडी बता दूंगी, इंस्टा पे आप देख लीजिए। और डियर ये रेमेडी जो है बहुत ही कारगर होने वाली है। काफ़ी लोग आज होलिका दहन होने वाला है, कुछ लोगों ने कल किया था, कुछ लोग आज करने वाले हैं। तो आपको मैं ये जो रेमेडी बताऊंगी अगर आप कर सके तो बहुत अच्छी बात होगी। इससे आपको, आपके रिश्ते को और यहाँ तक कि आपके जो सारे ग्रह हैं वो काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपके लव लाइफ में ब्लैक मैजिक, नेगेटिव एनर्जीज या ऐसी कोई इफेक्ट आपको दिखता है तो डियर ये रेमेडी आप जरूर कर सकते हो। तो मैं आपको इंस्टा पे ये रेमेडी डाल दूंगी, ओके। बात करी जाए यहाँ पर तो अभी तो आप नेगेटिव भी सोच रहे हो और चाहते हो, दिल से चाहते हो कि आप जो भी आपके घर में काम हो रहा है, जो भी चीज़ें हो रही है, उसमें आप दिल से अपना एंजॉय कर सके, दिल से आप सेलिब्रेशन कर सके, है ना, फैमिली के साथ में एंजॉय कर सके, सपोर्ट मिल सके सबका, सबके साथ में रहना चाह रहे हो, पर कटे कटे से रह रहे हो, अलग अलग भाग रहे हो, तो वो वाली चीज़ दिख रही है यहाँ पर। बात करी जाए third party की तो third party के हालात डियर ऐसा दिख रहा है कि पार्टनर से किसी बात को लेकर ये third party जो है बैलेंस बनाने की कोशिश कर रही है। हो सकता है कि आपके पार्टनर को किसी चीज़ के लिए मजबूर कर रही है, हो सकता है कि आपके पार्टनर से किसी चीज़ की डिमांड कर रही है, कोई ऐसी डिमांड, कोई ऐसी विश इसकी है कहीं ना कहीं जो आपके पार्टनर से चाहती है कि आपका पार्टनर जो है गोइंग विद द फ्लो चले जाए, यानी आपके पार्टनर से जैसा ये third party चाह रही है ना, वो चीज़ के लिए आपके पार्टनर तो गोइंग विद द फ्लो जा रहे हैं, लेकिन ये third party का ऐसा मानना है कि ये आपके पार्टनर से रिश्ते पे काम भी कराना चाहती है। देखिए, काम कराना चाहती है, कोई तो इसके ऐसे दिमाग में खिचड़ी पक रही है, आप यकीन मानिए कि ये third party जो है ना, यहाँ पर सेलिब्रेशन की तैयारी कर रही है। आपके पार्टनर को नहीं बताया इसने, बहुत सारे लोगों को, फ्रेंड्सों को, बहुत सारे लोगों को इनवाइट कर लिया है। कहीं ना कहीं ऐसा दिख रहा है कि ये कोई आ, सब यानी इनके परिवार वालों को, कुछ और लोगों को बुला लिया है, उन सब लोगों के साथ में मिलके ये सेलिब्रेशन करना चाहती है, किसी तरह का कोई एंजॉयमेंट पार्टी है ना। तो ये दिन भर से लगी हुई है, पता है, इसी चीज़ों में लगी हुई है और आपके पार्टनर से काफ़ी पैसे खर्च कराए हैं। आज ऐसा लग रहा है कि ये अपने हाथ में एक बागडोर संभाल रही है, आपके पार्टनर के सामने इस तरह का प्रेजेंट कर रही है कि जैसे ये सब कुछ संभाल सकती है, ये बहुत अच्छी लेडी है, इसमें बहुत पावर है, ये बहुत यानी इस ये सारी जिम्मेदारियों को उठा सकती है, इस तरह का दिखाने की कोशिश करी जा रही है डियर यहाँ पर आपके पार्टनर के सामने। और ये प्रेजेंट किया जा रहा है कि ये third party जो है बहुत जिम्मेदार है, बहुत सारे लोगों का ध्यान रख सकती है, सारी जिम्मेदारियों को अपने सर पे ले सकती है, इस तरह का शो ऑफ कर रही है। और डियर आपके पार्टनर जो हैं उनको बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि इस third party की हर बात सच लग रही है, ऐसा लग रहा है कि ये third party रियली बहुत कुछ कर सकती है, ये third party बहुत इम्प्रेस करने का एक जरिया ढूंढ रही है, आपके पार्टनर को किसी ना किसी तरह से इम्प्रेस करना चाह रही है, किसी ना किसी तरह से आपके पार्टनर पर एक छवि डालना चाह रही है और उनका ध्यान अपनी ओर खींचना चाह रही है ये third party. और डियर यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि ये पार्टनर जो वो इस third party की तरफ है, उनको पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि शायद वो कुछ गलत डिसीजन लिए हैं, सब कुछ सही हो रहा है, third party तो अपने हिसाब से सारा घर संभाल रही है, सारी चीज़ों को कंट्रोल कर रही है, सारी चीज़ों को हाथ में ले रखी है, इंतजार कर रही है, अच्छे अच्छे मेहमानों का, अच्छे अच्छे सेलिब्रेशन का एंजॉय कर रही है, है ना। लेकिन पार्टनर को पता नहीं क्यों ऐसी एनर्जी फील हो रही है जैसे कि वो खुश नहीं है, वो हैप्पी नहीं है, दुख है उनको किसी बात का, बहुत ज़्यादा सैड मनाते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा सैड एनर्जी में दिख रहे हैं आपके पार्टनर, है ना। किसी बात के लिए डिसीजन लेना है पर नाइट की एनर्जी है डियर, नाइट ऑफ पेंटिकल्स, तो बहुत स्लो एनर्जी है। यहाँ पर मैं बताऊं तो आपके पार्टनर को कोई ऑफर मिला है, हो सकता है कि आपके पार्टनर की ज़िंदगी में कोई ऑफर आया है किसी बात को लेकर और ये third party जो है वो ऑफर को शायद एक्सेप्ट नहीं करने दे रही है, या फिर वो ऑफर जो है ये third party चाहती है कि आपके पार्टनर जो है इसको दे दें, इस third party को सपोर्ट करें। वो ऑफर अगर ले लेते हैं आपके पार्टनर तो इस third party को उस ऑफर का फिफ्टी परसेंट दे दिया जाए। तो यहाँ पर ये चीजें दिख रही है और पार्टनर क्या कर रहे हैं, बैलेंस बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि अभी उन्हें सारी चीजों को सही करना है, अभी उन्हें सब चीजों को सही कर कर आगे बढ़ना है। तो ये पार्टनर उन चीजों के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ पर किसी तरह का कोई तो जस्टिस करना चाह रहा है, या तो आप जस्टिस मांग रहे हो यूनिवर्स से, डिवाइन से, या फिर ये पार्टनर को ऐसा लग रहा है कि उनको आपके साथ में जस्टिस करना चाहिए, इसीलिए शायद ये बहुत ज़्यादा सैड हैं, बहुत ज़्यादा उदास हैं। इनकी ज़िंदगी में उनको लग रहा है कि ये तो जो third party है ये तो अपने आप को क्वीन समझने लगी है, मेरे पैसों पर ऐश करके, मेरे पैसों पर इंजॉय करके ये third party अपने आप को पता नहीं क्या समझ रही है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर को ये चीज़ फील हो रही है कि ये third party जो है बहुत ज़्यादा पैसे उड़ा रही है, बहुत ज़्यादा, और उस तरह से जिम्मेदार बन रही है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर उसकी हर एक चीज़ को स्पाई कर रहे हैं, देख रहे हैं हर तरह से। और डियर यहाँ पर आपके पार्टनर से ज़बरदस्ती का प्रपोजल लिया जा रहा है, ज़बरदस्ती का पेज ऑफ कप्स ये third party जो है चाहती है कि आपके पार्टनर जो है इनको दे, ऑफर करे, वो वाली एनर्जी दिख रही है। यहाँ पर आपके पार्टनर का दिल जो है कभी-कभी ऐसा करता है इस third party के इतने ड्रामे देखकर, इतनी ज़्यादा, कभी-कभी तो ये third party बहुत अच्छा बिहेव करती है और कभी तो आपके पार्टनर को बहुत टॉर्चर करती है। देखिए अभी तो ये third party का मोड जो है ऐसा दिख रहा है कि ये दोस्त यारों में लगी हुई है, बहुत ज़्यादा एंजॉय पार्टी वगैरह में लगी हुई है। लेकिन यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि ये पार्टनर ये भी देख रहे हैं कि ये third party जो है कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन भी क्रिएट कर देती है कि इसके कारण आपके पार्टनर को कभी-कभी टावर मोमेंट का भी सामना करना पड़ा है। तो third party का गुस्सा बहुत ख़राब है और आपके पार्टनर इसके गुस्से से बहुत ज़्यादा चिढ़ते हैं, बहुत ज़्यादा, या फिर हो सकता है एनर्जी वाइस वर्सा है, आपके पार्टनर को गुस्सा बहुत आता है, आपके साथ में भी ये यही करते थे, बहुत गुस्सा आ जाता था, कोई भी चीज़ फेंक देना, खाना फेंक देना, है ना, आ, सामान को तोड़ फोड़ कर देना, इस तरह का इनका बिहेव रहा है। तो ये चीज़ें इन्होंने की भी है और डियर ये चीज़ों के कारण ही आपके पार्टनर आपसे दूर हुए हैं, क्योंकि इनका गुस्सा बहुत खराब था। और डियर इस गुस्से के पीछे आपने इनसे बात करना बंद कर दिया, आपने इनके इनको इग्नोर करना शुरू कर दिया, क्योंकि आपने सोचा कि यार इनसे जितनी बातें करेंगे उतना हम दोनों के बीच में जो है कम्युनिकेशन खराब होगी, फाइट होगी, रिश्ता जो है खराब होगा। तो आपने धीरे धीरे बात करना बंद कर दी, आप अपने ही आप में रहने लगे, अकेला फील करने लगे। पर डियर यहाँ पर यह दिख रहा है कि अभी आपके पार्टनर इस third party को लेकर बहुत ज़्यादा तकलीफ में है, किसी बात की तकलीफ है इनको, पर ये बोल नहीं पाते, क्योंकि देखिए एक तरफ तो ये इम्प्रेस होते हैं third party की ब्यूटी से, third party के बिहेवियर से, third party की चालबाजी से, शातिर दिमाग से, है ना, जो माइंड गेम ये खेलती है उससे तो आपके पार्टनर को एक तरफ अट्रैक्शन होता है, एक तरफ ब्यूटी उनकी खींचती है third party की, है ना। कभी कभी वो ड्रामे ऐसे दिखाती है कि जैसे third party उनके लिए बहुत केयरिंग है, बहुत लविंग है, इस तरह का शो ऑफ करती है। पर डियर आपके पार्टनर को ये लग रहा है कि ये third party मेरी परिवार वाले, मेरी फैमिली वालों से मुझको अलग करके पूरी तरह से इसने अलग कर दिया है। मतलब एक तरह से कहा जाए तो आपके पार्टनर और आपके बीच में जो दूरी लाई है वो third party ने लाई है और ये third party ही दूर ला के छोड़ गई है। बिल्कुल दिख रहा है कि third party दूर ला के छोड़ गई है आपके पार्टनर को, ये चीज़ क्लियर दिख रही है। और यहाँ पर कोई तो मूव ऑन हो गया है। हो सकता है कि आपने मूव ऑन होना बेहतर समझा क्योंकि आपको लग रहा था कि ये पार्टनर तो इस third party में गए हैं और ये third party के साथ में रह रहे हैं, ये third party बिल्कुल भी एग्री नहीं होगी आपके रिश्ते के लिए, इनके रिश्ते के लिए, तो वो वाली सिचुएशन दिख रही है। टावर मोमेंट हो रहा है यहाँ पर, एक टावर से गुजर रहे हैं डियर। आप यकीन मानिए एक ऐसा टावर जिसके कारण यहाँ पर आपके पार्टनर को चैन सुकून नहीं है। तो यहाँ पर third party के जो व्यवहार है, आपके पार्टनर का जो व्यवहार है वो दोनों का कहीं ना कहीं अलग है, लेकिन आज इनकी जो सिचुएशन दिख रही है, जिस भी तरह से ये third party में दिख रहा है कि क्या चल रहा है इनके डेली अपडेट में, तो डियर आप देख पा रहे हैं कि ये किसी तरह का कोई सेलिब्रेशन एंजॉय करना चाहती है और चाहती है कि आपके पार्टनर भी पूरा पूरा सपोर्ट करे इस third party के साथ में। लेकिन आपके पार्टनर शायद आपको लेकर सोच रहे हैं, आपकी तरफ आने के बारे में सोच रहे हैं, आपको अपना कब देना चाहते हैं। नाइट की एनर्जी है डियर, आना तो है उन्हें पर नहीं आ पा रहे हैं कुछ बातों को लेकर, क्योंकि third party बांधे हुए, third party उनको कहीं ना कहीं, मैंने कहा ना किसी तरह की कोई डार्क एनर्जी है यहाँ पर, नेगेटिव एनर्जी है, तो वो कारण से आपके पार्टनर को उस रिश्ते पे ना होते हुए भी काम करना पड़ रहा है और वहां पे वो काम कर रहे हैं। क्लियर तरीके से दिख रहा है कि आपके पार्टनर उस रिश्ते पे काम कर रहे हैं और यहाँ पर जस्टिस चाह रहे हैं। आपके पार्टनर चाहते हैं कि वो आपके साथ में जस्टिस करे या उनके साथ में जस्टिस हो। ये third party ओवर रिएक्ट कर रही है, बहुत ज्यादा परेशान कर रही है, इस कदर इसकी एनर्जी हो रही है कि पूरी तरह से जो सिचुएशन है वो खराब हो रही है। आपके पार्टनर इंतजार कर रहे हैं, इतना स्ट्रगल, इतनी लाइफ पेनफुल सिचुएशन, इससे कैसे बाहर निकला जाए, कैसे किया जा सकता है इस लाइफ से बाहर निकलने के लिए कुछ। तो आपके पार्टनर बहुत कुछ सोच रहे हैं, बहुत कुछ समझ रहे हैं, स्ट्रगल चल रहा है उनके लाइफ में। यहाँ पर आपके पार्टनर इस third party से मूव ऑन होना चाहते हैं। उनको लग रहा है कि ये third party जो है शायद आ, ड्रामा अच्छा करती है, कोई तो इसका ऐसा चीज यहाँ पर आने वाली है सामने। हो सकता है कि ये third party का जो बिहेवियर है वो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर को नजर आने वाला है कि ये third party जो है शायद इसी बिहेवियर की है, इसीलिए आपके पार्टनर के साथ में उसने ऐसा किया है। और ये चीज रियलाइज होने वाली है डियर, ये चीज हंड्रेड परसेंट रियलाइज होने वाली है आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर को कुछ लोगों के ऑफर याद आने वाले हैं, कुछ लोगों की अपॉर्चुनिटी याद आने वाली है जो उन्होंने दी थी। ये पार्टनर सोचेंगे कि इस third party के पीछे उन्होंने जो गुड लक था उसे कहीं ना कहीं त्याग दिया है, तो इससे बहुत भारी नुकसान हुआ है। और उन सब चीजों को सोच के आपके पार्टनर जो है बहुत पेनफुल सिचुएशन में दिख रहे हैं। डियर बात करी जाए आपकी तो आप भी अभी बहुत याद करने वाले हो। आज या कल आपको एनर्जीज ऐसी रहने वाली है कि आपका पार्टनर आपको बहुत याद आने वाला है। रोने वाली एनर्जी हो सकती है, सैड एनर्जी हो सकती है, क्योंकि आप काफ़ी दिन से सैड सैड फील कर रहे थे, कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहे थे। हेडेक वाली सिचुएशन है डियर, आइज में भी बहुत दर्द रहने वाला है काफ़ी लोगों को, क्योंकि आप भारीपन महसूस करोगे और यहाँ पर आप जो है स्ट्रेस लेते दिख रहे हो। मैं आपको यही गाइडेंस दूंगी कि प्लीज़ अपनी एनर्जी को लो मत होने देना, अपनी एनर्जी में पॉजिटिविटी को बनाए रखना, अपने ओरा को क्लीन रखना। अगर आप पॉजिटिव रहेंगे, अगर आप ओरा को क्लीन रखेंगे तो ये जो नेगेटिव एनर्जी है वो आपको इफेक्ट नहीं करेगी। आपको यही करना है कि अपनी ज़िंदगी में जो टावर आया है, चाहे वो सिचुएशन पार्टनर की तरफ से क्रिएट हो या third party की तरफ से, अभी आपको अपने अंदर हिम्मत रखनी है, पॉजिटिव सोचना है, क्योंकि जब तक आप पॉजिटिव नहीं सोचोगे, जब तक आप अपने अंदर हिम्मत नहीं रखोगे, तब तक डियर आपके पार्टनर को पलटने में थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि जहां पर भी आपके पार्टनर गए हैं वो जो है किसी तरह की कोई तो ऐसा दिख रहा है ईविल आई या फिर डार्क एनर्जीज का यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर बिल्कुल अपनी ही धुन में चले जा रहे हैं, अपने ही धुन को देख नहीं रहे हैं, पीछे क्या हो रहा है, आगे क्या हो रहा है, बस धनाधन धनाधन चले जा रहे हैं। और सेलिब्रेशन तो ये करके रहेगी डियर, जिद्दी है, मानेगी नहीं third party. बहुत जल्द यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर भी कुछ ना कुछ प्लान कर रहे हैं। ओके डियर, और जो चला गया है वो आने के बारे में सोच रहा है आपकी ज़िंदगी से, जो लोगों के पार्टनर गए हैं। तो I hope आपको रीडिंग जो है रेजोनेट करी होगी, कुछ ना कुछ अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो डियर प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ओके डियर, तो वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू डियर। ओके, बीच में फ़ोन आ जाता है डियर। ओके, और रेमेडी की बात रही कि यहाँ पर जो ब्लैक मैजिक टाइप का इविल आई दिख रहा है, मैं इंस्टा पे उसकी रेमेडी आपको ज़रूर ज़रूर से डाल दूंगी, आप लोग मुझे इंस्टा पे फॉलो कर लीजिएगा। और नहीं हुआ इंस्टा पे, क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम लोग इंस्टा नहीं चलाते हैं, तो फिर मैं इसी पे शॉर्ट वीडियो बना के आपको डाल दूंगी। ठीक है डियर।